क्या आप भी अपना podcast बनाने की सोच रहे हैं, तो anchor try कीजिए. ये podcast बनाने का सबसे आसान तरीका है. नमबर एक, ये free है. नमबर दो, इसमें कई सारे ऐसे tools हैं जो आपको अपने phone और computer पर record और edit करने की facility देते हैं. नमबर तीन, आप अपने podcast को distribute भी कर सकते हैं, जिससे इसे Spotify और दूसरे platforms पर सुना जा सकें. डाउनलोड कीजिए free anchor app या visit कीजिए anchor.fm अपना podcast शुरू करने के लिए. books that speak में आप सभी का स्वागत है. एक मेहने में खेल दिवस है और मीना को 400 मीटर की दौड में हिस्सा लेना है. डगर कठिन है, मगर मीना धीरे धीरे अपने लक्ष की ओर बढ़ती है. पहले वो 100 मीटर पार करती है, फिर 200 मीटर भी पार कर जाती है. क्या वो 400 मीटर के लक्ष को छूपाएगी? आईए मीना के साथ दूरी मापना सीखे. सुनते है कहानी क्या सरपट दौडी मीना? ओरिजनल स्टोरी मीना मेक्स अ डैश बाई प्रथम बुक्स कहानी लिखी है अंजली अलपट चितरांकन योगी चंदरशेकरन हिंदी में अनुवात वसुंधरा बहुगुणा कहानी का वाचन असावरी दोशी तो उसके पास एक नया बहाना होता है मेरे पाउ में दर्थ है मेरे पेट में दर्थ है शायद वहाँ साप है उमा मिस सिटी बजाती है भूलो मत की एक मेहने बाद खेल दिवस है आप सभी को 400 मीटर की दोड में हिस्सा लेना है उमा मैडम कहती है मीना को पिछला खेल दिवस याद है वो बहुत तेज दोड़ी थी और लगभग अंतिम रेखा तक पहुँच ही गई थी कि गिर गई सब लोग हस रहे थे इसलिए उसे लोगों के सामने दोड़ना पसंद नहीं बस अभ्यास करो मीना जोरा ने कहां अगले दिन मीना जल्दी स्कूल पहुँची वो नहीं चाहती थी कि कोई उसे अभ्यास करता देखे और उस पर हसे खेल का मैदान बहुत बड़ा और खाली लग रहा है दोड़ने के लिए बहुत जगा है 400 मीटर की दूरी कितनी होगी उसने उमा मैडम से पूछा मैदान के दो चक्कर 400 मीटर होते है उमा मैडम ने बताया दो चक्कर ये तो इतना मुश्किल नहीं है मीना ने गेट के पास से शुरू किया वो बड़े से गुलमोहर के पेड को पार कर गई लगबग बेंच के पास पहुची ये उसकी सोच से कई ज़्यादा कठिन है वो दोड़ते हुए खुद को संभालती है ओ उसने मैदान का आधा चक्कर काट लिया ये दूरी कितनी होगी एक चक्कर 200 मीटर का होता है मतलब मैंने 100 मीटर की दूरी तै की वो सोचती है अगले हफ़ते जोरा उसके साथ थी जोरा चलाई एक दो तीन तयार भागो मीना जितनी तेज दौड सकती थी दौड़ी वो बड़े पेड बेंच और पानी के कूलर को पार कर गई गेट पर जाकर रुकी और टेक लगा कर जुग गई पसीना बहता रहा 200 मीटर जोरा ने कहा मीना रोमान्चित हो उठी कक्षा में जाते हुए केवल दो बार लड़ खडाई मीना तीसरे सप्ताह के अन तक मैदान को दो चक्कर लगाने के लिए दुरुड संकल्पित है खेल दीवस में अब केवल एक सप्ताह बाकी है वो दौड़ना शुरू करती है बड़ा पेड, बेंच, पानी वाला कूलर, गेट, बड़ा पेड, बेंच, उफ ये तो काफी मुश्किल काम है तीन सो पचास मिटर तुम बहुत करीब हो आरन ने कहा खेल दीवस कल है आरन, जोरा और एना खेल के मैदान में मीना का इंतजार कर रहे है तुम कर सकती हो, एना ने कहा, मीना जितनी तेज दोड सकती है, दोडती है वो बड़े पेड, बेंच, पानी के कूलर, गेट को पार करती है वो थोड़ा लडखडाती है, लेकिन भागती रहती है वो फिर से गेट के पास है और चार सो मीटर, आरन खुशी से चिलाया कल भी तुम्हें बस ऐसे ही भागना है जोरा ने कहा, बिना लडखडाये आरन ने जोड़ा, मीना हस्ती है वो जानती है कि अब वो कल की दोड के लिए तयार है वो कक्षा तक पहुँचने में केवल एक बार लडखडाई उसका ध्यान भी उस तरफ नहीं गया दुनिया भर में लोग दूरी को समझने और मापने के लिए मीटर का उपयोग करते है मीटर दूरी के माप की एक मानक इकाई है जिसमें उन्चाई और चोडाई शामिल है एक मीटर सौ सेंटीमीटर के बराबर होता है और एक किलोमीटर एक हजार मीटर के बराबर होता है तो कैसी लगी ये कहानी? और एसी बहुत सारी कहानिया सुनने के लिए Books That Speak ये हमारे चैनल पर जरूर आईएगा यूट्यूब और अलग-अलग पॉड्कास्टिंग चैनल पर हमारी वेबसाइट है www.booksthatspeak.com मिलते हैं अगली कहानी में बाई बाई शुक्रिया